नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर निकल कर आई है अमेरिका की ओर से। एक बार अमेरिका के डॉक्यूमेंट्स लीक हुए थे जिसमें पता चला था कि अमेरिका अपने मित्र राष्ट्रों की भी जासूसी कराता है, पूरी दुनिया की जासूसी कराई जाती है। रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच में क्या अमेरिका ही कारण है इस युद्ध का, ऐसा भी जासूसी वाले इन डॉक्यूमेंट्स में निकल कर आया था। और अब जो बात निकल कर आई है वो है कि भारत और पाकिस्तान की जासूसी भी कराई जाती है अमेरिका के द्वारा। क्या है ये जासूसी? हालाँकि यदि भारत की हम बात करते हैं तो भारत के बारे में सिर्फ वही तथ्य सामने निकल कर आए हैं जो कि पूरी दुनिया के सामने पहले से ही जाहिर हैं। लेकिन बात करी जाए अगर पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान किस प्रकार से फिलहाल पूरी दुनिया के बीच में एक ढोलक की तरह बजाया जा रहा है वो निकलकर सामने आई है। रूस यूक्रेन युद्ध का कारण है अमेरिका, खुफिया दस्तावेज लीक, इस प्रकार के एक टाइटल से हमने आपके साथ लगभग तीन हफ्ते पहले एक खबर साझा की थी जिसके कुछ साक्ष्य के रूप में तस्वीरें भी प्रस्तुत की गई थी, जिसमें रसिया, यूक्रेन और पूरी दुनिया की up to date day by day जानकारी अमेरिका के द्वारा किस प्रकार से निकाली जाती है। और इन डॉक्यूमेंट्स के लीक करने के पीछे एक 21 साल का व्यक्ति था जो कि अमेरिका की ही सेना के अंदर कार्य करता है, ऐसी भी जानकारी आपके सामने हमने प्रस्तुत की थी। लेकिन आज की जो बात हो रही है वो हो रही है दो किरदारों के बीच में। ये जो व्यक्ति आप देखते हैं ये हैं शहबाज शरीफ, जो कि वर्तमान में हैं प्रधानमंत्री पाकिस्तान के। पाकिस्तान के वो प्रधानमंत्री जो कि बने हैं अमेरिका के सहयोग से। और दूसरी तरफ जो आप इन महिला को देखते हैं इनका नाम है हिना रब्बानी खार। हिना रब्बानी खार कौन है? तो ये वर्तमान में पाकिस्तान की विदेश राज्य मंत्री हैं, यानी कि ये डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर हैं पाकिस्तान की। अब बात जो लीक हुई है वो इन्हीं दोनों के बीच में कुछ खुफिया बातचीत हुई थी जो कि लीक होकर आई है। Pakistan PM Shehbaz Sharif minister Hina Rabbani Khar discussion on US China tussle. असल में ये लोग जो बातचीत कर रहे थे वो थी यूएस और चाइना, यानी कि अमेरिका और चाइना के बीच में जो फिलहाल द्वंद्व चल रहा है, लड़ाई चल रही है पूरी दुनिया के अंदर। एक तरफ है अमेरिका और दूसरी तरफ है चीन, और दोनों जो हैं एक दूसरे को ताकत दिखाना चाहते हैं। चीन जो है अपनी ताकत को बढ़ाना चाहता है, अमेरिका चीनी ताकत को घटाना चाहता है। ऐसी स्थिति में पूरी दुनिया एक दूसरे की तरफ जाना चाहती है। कुछ देश जाना चाहते हैं अमेरिका की तरफ, जैसे कि अमेरिका के जो अलाइज हैं वो भी चीन के खिलाफ काम करते हैं। ऐसी स्थिति में एक बड़ा संकट का विषय बनकर आया है कि पाकिस्तान जो है वो किसकी तरफ पाकिस्तान को जाना चाहिए। इसी बात पर एक जो पत्र है वो लिखा गया था हिना रब्बानी खार की तरफ से पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ को, जो कि लीक हो चुका है। अमेरिका के पास ये जानकारी पहले से ही मौजूद थी। किसकी तरफ होना चाहिए? तो हिना रब्बानी खार जो हैं वो कहती हुई पाई जाती हैं कि पाकिस्तान को चीन के साथ जाना चाहिए, लेकिन जो शहबाज शरीफ हैं जो कि अमेरिका की सहायता से ही बनाए गए हैं फिलहाल यहाँ के प्रधानमंत्री, उनका कहना है कि पाकिस्तान को अमेरिका की तरफ ही झुका रहना चाहिए। इसी मामले को क्या है समझते हैं थोड़ा सा विस्तारपूर्वक।
Leaked document reveals Pakistan assessment on US China tussle. Leak document में पता चला है कि किस तरफ जाना चाहता है पाकिस्तान। कुछ दिन पहले अमेरिका की इंटेलिजेंस से जुड़े हुए कुछ डॉक्यूमेंट्स लीक हो गए थे। इन्हीं लीक इंटेलिजेंस डॉक्यूमेंट्स में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और उनकी जूनियर हिना रब्बानी खार की एक बातचीत सामने आई है। असल में जो डॉक्यूमेंट्स लीक हुए थे वो थोड़े से मिलिट्री डॉक्यूमेंट्स थे, इसीलिए उनको पढ़ पाना, उनका एनालिसिस कर पाना काफ़ी एक मुश्किल काम था। उसके लिए भी काफ़ी इंटेलिजेंट लोगों की आवश्यकता थी। लेकिन जैसे जैसे उन डॉक्यूमेंट्स को अब खोला जा रहा है या कहें कि उनको डिकोड अब तक किया जा रहा है, उसके बाद नई नई जानकारियां निकल कर आ रही हैं और उसी के माध्यम से ये जानकारी भी निकल कर आई है। इस बातचीत में साफ पता लग रहा है कि हिना रब्बानी खार और पीएम के बीच विदेश नीति को लेकर काफ़ी मतभेद हैं। साथ ही इससे यह जानकारी भी मिलती है कि पीएम शहबाज और उनके मंत्रियों के बीच अमेरिका और चीन में से किसे चुना जाए, यह सवाल काफ़ी चुनौतीपूर्ण फिलहाल पाकिस्तान के अंदर बना हुआ है कि किसको चुना जाए। पश्चिम को खुश करना छोड़ें। अब यहाँ पश्चिम क्या है, ये पश्चिम मतलब वेस्टर्न वर्ल्ड जो है, जो कि अमेरिका और अमेरिका के जो अलाइज हैं, सहयोगी हैं, उनको बोला गया है पश्चिम, और पश्चिम को खुश करना छोड़ना चाहिए पाकिस्तान को, ऐसा कहा गया है हिना रब्बानी खार के द्वारा। पाकिस्तान के अखबार द एक्सप्रेस ट्रिब्यून की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के कठिन विकल्प टाइटल वाले, जो टाइटल रखा गया था रिपोर्ट का, वो रखा गया था पाकिस्तान के कठिन विकल्प। इसके आंतरिक मेमो, मेमो क्या होता है? मेमो असल में एक पत्र ही इसको समझ सकते हैं जिसके अंदर बिल्कुल एकदम फॉर्मल बातचीत, टू द पॉइंट बातचीत की जाती है और ज़्यादा कोई इधर उधर की बात ना करके जो एकदम टू द पॉइंट जानकारी जिसके अंदर दी जाए उसी को मेमो बोला जाता है। यही पत्र जो है इन दोनों के बीच में पीएम शहबाज शरीफ और इनकी जो मंत्री हैं हिना रब्बानी खार, इन दोनों के बीच में एक दूसरे को साझा किए जा रहे थे। मेमो के कुछ हिस्से अख-, अमेरिकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट की तरफ से रिलीज़ किए गए थे। इस पर अगर यकीन किया जाए तो हिना रब्बानी खार ने पीएम को चेतावनी दी थी कि पाकिस्तान को पश्चिम को खुश करने वाले एहसान से बचना होगा, एहसास से बचना होगा। हिना ने पीएम को चेताया कि देश अब क्षेत्रीय पड़ोसी चीन और अमेरिका के बीच एक ज़मीन बनाए रखने का प्रयास नहीं कर सकता है। एक मेमो में खार का तर्क था कि पाकिस्तान को अमेरिका के साथ साझेदारी को संरक्षित करने के प्रयास में चीन के साथ असल रणनीतिक रिश्ते की बलि चढ़ जाएगी और ऐसा पाकिस्तान को बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जो बात निकल कर आई वो छपी थी द वाशिंगटन पोस्ट नाम के अखबार में, जिसमें कहा गया है in an interim memo she titled, she यानी कि हिना रब्बानी खार ने टाइटल किया है Pakistan difficult choices Khar who previously served as Pakistan foreign minister, Pakistan के पहले ये विदेश मंत्री रह चुकी हैं, cautioned that Islamabad should avoid giving the appearance of appeasing the West, कि पाकिस्तान को जो वेस्ट है यानी कि अमेरिका और उसके सहयोगी हैं उनका साथ नहीं देना चाहिए।
और इसी के साथ जब हम खबर देखते हैं कि चीन पाकिस्तान जो है क्या-क्या प्रयास कर रहा है, पाकिस्तान किस प्रकार से एक दूसरे देशों की तरफ झुकता हुआ जा रहा है। हालांकि जो लीक हुए थे डॉक्यूमेंट्स वो सारे के सारे तो हैं ही, लेकिन उसके बाद जो बातें आती हैं वो है Wang Yi meets Pakistan chief of army staff Syed Amir Asim Munir. Asim Munir जो इनके पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, यानी कि इनकी सेना अध्यक्ष हैं, वो मुलाकात करते हैं चीन के अंदर जाकर वांग यी से। Pakistan remains China's priority in its neighbourhood. चीन कहता है कि पाकिस्तान जो है इसकी पहली प्राथमिकता रहेगा अपने जो हमारे पड़ोसी संबंध हैं उनको लेकर। किस प्रकार से सभी लोग एक दूसरे एक दूसरे की तरफ पाकिस्तान को खींचना चाहते हैं, या कहें कि अमेरिका चाहता है कि चीन की तरफ से दूर चला जाए पाकिस्तान, अमेरिका की तरफ आकर बैठ जाए। दूसरी तरफ चीन चाहता है कि अमेरिका का साथ पाकिस्तान तुरंत छोड़कर चीन के साथ आए, और दूसरी तरफ इसमें एंट्री होती है रसिया की भी। रसिया भी अपनी कोशिशें कर रहा है। China's top diplomat meets Pak army chief. China के जो टॉप डिप्लोमेट हैं वो पाकिस्तान की ओर मिलना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के जो हालात हैं वो फिलहाल ऐसे हैं कि यदि पाकिस्तान भुखमरी की स्टेज पर पहुंच चुका है, कोई कुछ भी यदि पाकिस्तान को देता है तो दूसरी तरफ अपनी तरफ वो पाकिस्तान को आसानी से कर लेते हैं, और यही प्रयास पाकिस्तान के साथ फिलहाल चल रहा है। पाकिस्तान की अपनी कोई इस्टेब्लिश्ड विदेश नीति नहीं है जिससे कि पाकिस्तान का स्टैंड पूरी दुनिया के सामने कुछ क्लियर हो। शायद यही कारण है कि पाकिस्तान को ढोलक की तरह पूरी दुनिया के द्वारा बजाया जा रहा है। असल में जब बात आती है उइगर मुस्लिम्स की, चीन के अंदर जब साथ देता है अपने आर्मी पर्सनल्स को भेजा जाता है चीन के अंदर पाकिस्तान के द्वारा, तो एक बार सवाल उठाया गया था वेस्टर्न वर्ल्ड के द्वारा। वेस्टर्न वर्ल्ड के द्वारा क्या सवाल उठाया गया था कि चीन के अंदर जो उइगर मुस्लिम्स हैं, उइगर मुस्लिम जो रहते हैं चीन के सिंजियांग प्रांत के अंदर, सिंजियांग प्रांत के अंदर जो उइगर मुस्लिम रहते हैं, और पाकिस्तान खुद एक इस्लामिक राष्ट्र है, इस्लामिक देश है, तो उइगर मुस्लिम्स के खिलाफ पाकिस्तान कुछ क्यों नहीं करता है। उसके बाद हमने फिलहाल में जनवरी 14 2023 को एक खबर देखी थी जिसमें मिला था कि पाकिस्तान कॉन्सुलेट इन चाइना, पाकिस्तान का कॉन्सुलेट चाइना के अंदर, यानी कि जो पाकिस्तान का दूतावास है, पाकिस्तान के दूतावास जो चीन के अंदर है, यानी कि चीन के अंदर जो पाकिस्तान का दूतावास बना हुआ है, वहां से एक ट्वीट आता है। ट्वीट के अंदर कहा जाता है फ्रीडम ऑफ उइगर्स, उइगर मुसलमानों को किया जाए फ्री। और जो ट्वीट हुआ था वो ये था जिसे आप देखते हैं, Ministry of Foreign Affairs Pakistan is thankful to Chinese aid. China जो इनकी मदद की थी उसके लिए वो काफ़ी धन्यवाद करते हैं। We will work closely on matters of mutual interest including, यानी कि हम दोनों चीन और पाकिस्तान मिलकर एक साथ काम करेंगे, एक दूसरे के सहयोगी की तरह काम करेंगे, including rights and freedom of Uyghur community. जो उइगर मुस्लिम रहते हैं चीन के अंदर उनको फ्रीडम दी जाए और उनके जो अधिकार हैं उनको सुरक्षित किया जाए, इसके लिए चीन और पाकिस्तान दोनों मिलकर काम करेंगे। अब जैसा कि पूरी दुनिया को पता है कि चीन जो है यदि उइगर मुस्लिम्स की कोई बात सुनता है तो वो बौखला जाता है, और पाकिस्तान को पता था कि यदि चाइना को ये बात पता चलती है कि ये पाकिस्तान के द्वारा बोला गया है तो पाकिस्तान को जिंदा चबा दिया जाएगा चीन के द्वारा। इसीलिए तुरंत खबर निकल कर आती है The Twitter account of Pakistan consulate general Chengdu China has been hacked, कि जिस अकाउंट से कहा गया था कि उइगर मुस्लिम्स के फ्रीडम और उनके जो अधिकार हैं उनको बरकरार रखना चाहिए, वो असल में हैक हो चुका था। हमने किसी प्रकार का ऐसा पोस्ट नहीं किया था, ऐसी बात तुरंत ही निकल कर आई थी पाकिस्तान के द्वारा। उइगर मुसलमान कौन है? तो चीन में जो उइगर मुसलमान रह रहे हैं वो वास्तव में अल्पसंख्यक तुर्क जातीय समूह से संबंध रखते हैं। ये आप चाइना का मैप देखते हैं, चाइना के मैप के एक तरफ आपको दिखाई देता है इंडिया और दूसरी तरफ दिखाई देता है पाकिस्तान। तो ऐसी स्थिति में शिनजियांग जो है इसके उत्तर में एक प्रांत स्थित है और पाकि-, इंडिया के साथ ये प्रांत साझा करता है अपनी सीमा। ये असल में तुर्क मूल के उइगर मुस्लिमों के भी मुस्लिमों की चीन के शिनजियांग प्रांत में कई लाख की आबादी है। ये तुर्की भाषा बोलने में सह-, सहज हैं। चीन में जिन 55 अल्पसंख्यक समुदायों को आधिकारिक मान्यता मिली है, उइगर इनमें शामिल हैं। डिटेंशन सेंटर में कैद हैं ला-, लाखों उइगर मुसलमान। मानवाधिकार समूहों के एक अनुमान के मुताबिक अकेले उत्तर पूर्व के चीन में, चीन के शिनजियांग प्रांत में 10 लाख से अधिक उइगर मुसलमानों को डिटेंशन सेंटर्स में कैद करके रखा गया है, जहां उसने उनसे अमानवीय तरीके से पेश किया आ-, आया जाता है, कई यातनाएं दी जाती हैं। बताया जाता है कि उन पर परिवार नियोजन और जन्म दर पर नियंत्रण को लेकर भेदभाव किया जाता है, जबरन इनकी नसबंदी की जाती है, जो इनकी मस्जिदें वगैरह होती हैं उनके आर्किटेक्चर को चेंज कर दिया जाता है, जैसा चीन का आर्किटेक्चर है उनको वैसे आर्किटेक्चर के अंदर परिवर्तित कर दिया जाता है, दाढ़ी नहीं रखने दी जाती है, महिलाओं को हिजाब पहनने की यहाँ पर अनुमति नहीं है। इस प्रकार की पाबंदियाँ मुस्लिमों के साथ लगी हुई हैं और पूरा पश्चिमी जगत इस बात का विरोध करता है। तो एक बार बोलने के बाद जो आप देखते हैं कि जो नफ़रत की कहानी है वो काफ़ी बड़ी है। चीन जो है यातनाएं देता है, नफ़रत करता है। और उसके बाद जो बात बोली गई थी, यूएस अमेरिका ने कहा था पाकिस्तान से कि उइगर मुस्लिम्स के लिए पाक-, चीन के खिलाफ आप आवाज़ क्यों नहीं उठाते हो, और इसी के चलते जो आवाज़ उठाई गई थी वो तुरंत जो है ट्विटर पर दबा दी गई। ये जो है किस प्रकार से चीन के लिए कितना जो महत्वपूर्ण है उइगर मुस्लिमों का रोल, या कहें कि उइगर मुसलमान चीन की एक दुखती हुई रग हैं और वेस्टर्न वर्ल्ड इस रग को दबाना चाहता है। पाकिस्तान जो है मजबूरी में एक मुस्लिम राष्ट्र होकर भी चीन का विरोध नहीं कर पाता है। यूक्रेन के समर्थन पर रूस का डर, असल में यूक्रेन को युद्ध सप्लाई किए जा रहे हैं पाकिस्तान से, पाकिस्तान से यूक्रेन को हथियार सप्लाई किए जा रहे हैं। हथियारों की जब बात आती है तो यूक्रेन की यदि साथ दिया जाता है या फिर अमेरिका का साथ दिया जाता है पाकिस्तान के द्वारा, अमेरिका का साथ देने का मतलब है सीधे-सीधे यूक्रेन का साथ देना और रूस का साथ ना देना, तो इसका भी इनको बराबर डर सता रहा है। मेमो जो है उसके मुताबिक पीएम शरीफ को आगाह किया है कि पाकिस्तान अगर पश्चिम को खुश करने के लिए अमेरिका के साथ साझेदारी बरकरार रखता है तो काफ़ी नुकसान हो सकता है। इस बात की कोई जानकारी नहीं है कि अमेरिका को खार के मेमो कैसे हासिल हुए थे।
एक और डॉक्यूमेंट सामने आया है जिसमें पाकिस्तान यूक्रेन को युद्ध को कैसे देखता है, ऐसी बात सामने आई है। सत्रह फरवरी से जुड़े हुए इस दस्तावेज के मुताबिक यूक्रेन संघर्ष पर संयुक्त राष्ट्र यूएन में हुई वोटिंग पर पीएम शरीफ का एक अनाम जूनियर, यानी कि जिसका नाम नहीं पता है वो उनका जूनियर, उसके साथ उनकी बातचीत हो रही थी, उससे चर्चा कर रहे थे, वो लीक हुआ है। डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक एक सहयोगी ने शरीफ को सलाह दी थी कि यूक्रेन का समर्थन पाकिस्तान की स्थिति में बदलाव का संकेत देगा। इस समर्थन की वजह से रूस के साथ व्यापार खतरे में आ सकता है। भुखमरी की कगार पर पहुंच चुका है पाकिस्तान, और ऐसी स्थिति में जब हथियार भेजे जाते हैं यूक्रेन को तो रसिया देता है इनको एक धमकी। Russia official warns continue supply Ukraine with more powerful weapons risk their own destruction, कि जो देश यूक्रेन को वेपन सप्लाई कर रहे हैं वो स्वयं अपनी ही कब्र खोद रहे हैं। पाकिस्तान जो है इस बात से बिल्कुल डरा हुआ है। शिप कैरिंग, और एक तरफ तो धमका दिया जाता है और दूसरी तरफ पीठ भी थपथपा दी जाती है, क्योंकि रूस भी जानता है कि पाकिस्तान की हालात किस प्रकार से हैं और पाकिस्तान को किस प्रकार से अपनी तरफ लाया जा सकता है, किस प्रकार इनकी मजबूरी का फ़ायदा फिलहाल उठाया जा सकता है। इसीलिए पचास हज़ार मैट्रिक टन रसिया से वीट गेहूं जो है वो पहुंचता है भूखमरी से मर रहे पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट पर। एक्सक्लूसिव खबर निकलती है, Pakistan makes first purchase of discounted Russian oil. जो रसिया का तेल है उसको डिस्काउंटेड तेल पर भी पाकिस्तान को दिया जा रहा है, जिससे कि पाकिस्तान अमेरिका की गोद में जो बैठा हुआ है वहां से थोड़ा सा हट जाए। US allies pushing Pakistan to vote against Russia at UNGA, United Nations General General Assembly के अंदर रसिया और यूक्रेन युद्ध के बीच में रसिया के खिलाफ वोटिंग करने के लिए जो पश्चिमी देश हैं वो पाकिस्तान को सीधे सीधे भड़काने का प्रयास करते हैं, जिससे कि अमेरिका रूस बिल्कुल नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान इनके खिलाफ जाए। वोटिंग से एब्सटेन करना ही एक अच्छा ऑप्शन बनता है या फिर रूस के समर्थन में वोट करना एक ऑप्शन बनता है, और दोनों में से किसी ना किसी ऑप्शन को रूस जरूर चाहेगा कि पाकिस्तान अपनाए। उम्मीद है पाकिस्तान से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो आपको पूरी तरह से समझ में आई हो। और अब हम रुख करते हैं सीधे भारत की तरफ कि भारत की तरफ से जो जानकारी थी वो क्या खुफिया जानकारी लीक हुई है अमेरिका के डॉक्यूमेंट्स। तो नाम निकल कर आता है हमारे जो राष्ट्रीय सुरक्षा सुरक्षा सलाहकार हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, जो पीएम के साथ रहते हैं, जिनका नाम है श्री अजीत डोभाल साहब, इनकी बातें लीक हुई हैं। NSA Doval assures Russian counterpart. असल में जो एनएसए डोभाल साहब हैं वो रशियन काउंटर पार्ट यहाँ पर यानी कि जो रूस के एनएसए हैं, रसिया के जो एनएसए हैं उनके साथ इनकी मुलाकात होती है और उनको आश्वस्त किया जाता है, अश्योर किया जाता है कि India support in multilateral fora, कि इंडिया जो है रूस का सपोर्ट करेगा। यहाँ पर कहाँ सपोर्ट की बात हो रही है तो इंडिया के अंदर जो विदेश मंत्रियों की बैठक बुलाई गई थी उसके अंदर जी ट्वेंटी की फिलहाल अध्यक्षता कर रहा है भारत, और जो विदेश मंत्रियों की इसके अंदर बैठक बुलाई गई थी उसके अंदर रूस यूक्रेन युद्ध का मुद्दा नहीं उठाया जाएगा, रसिया के खिलाफ किसी प्रकार की वोटिंग नहीं कराई जाएगी, रसिया के खिलाफ किसी भी देश को बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा।
ये बात जो है निकल कर सामने आई है कि हमारे अजीत डोभाल साहब ने अश्योर किया है जो रूस के एनएसए हैं या फिर उन्हीं के समकक्ष हैं रसिया के, उनके लिए। किससे इनकी बातचीत हुई थी? तो ये व्यक्ति आप देखते हैं निकोलाई पेट्रोविच इनका नाम है, निकोलाई पेट्रोविच पास्ट्रुसेव इनका जो नाम है। ये असल में इतने ताकतवर व्यक्ति हैं कि इनको कहा जाता है कि जब पुतिन अपना पद छोड़ देंगे तो आने वाले समय में ये जो व्यक्ति आपको दिखाई देते हैं यही रूस के नए राष्ट्रपति बनेंगे, ऐसा जो है अखबारों में कहा जाता है। प्रधानमंत्री जब भारत के हैं उनसे जो मुलाकात होती है उन्हीं लोगों की होती है जो इनके समकक्ष होते हैं या फिर बिल्कुल एकदम समकक्ष जो होते हैं या फिर समकक्षों को रिप्रेजेंट करने वाले होते हैं। लेकिन ये जो व्यक्ति हैं जिनका नाम है निकोलाई पास्ट्रुसेव, जब भी ये भारत के अंदर आते हैं तब पीएम से मुलाकात करते हैं, तो कितना ऊंचा इनका पद है वो आप जान सकते हैं। रूस के अंदर एक बेहतरीन नेता के तौर पर ये जाने जाते हैं। इंडिया लाइकवाइज, ये वाशिंगटन पोस्ट की जो खबर है, जो लीक्ड डॉक्यूमेंट है, वो क्या लिखा हुआ है वो आप देख रहे हैं। It says that Doval assures Patrushev of India support of Russia in multilateral venues. हालांकि जो जानकारी थी दिल्ली के अंदर जो जी ट्वेंटी की फॉरेन मीटिंग बुलाई जाने वाली थी विदेशी विदेश मंत्रियों की, उसके अंदर किसी भी प्रकार की बात रसिया के खिलाफ नहीं होने दी जाएगी, इस बात का अश्योरेंस दिया गया था। It says Doval assure assure Patrushev of India support for Russia. G twenty की जो मीटिंग थी उसके अंदर कोई भी प्रकार की बात नहीं की जाएगी। Host India doesn't want G twenty to discuss further Russian sanctions. इसी वजह से ये खबर हमने पढ़ी थी, क्या थी ये कि जी ट्वेंटी के अंदर कोई भी बातचीत हो रसिया को सैंक्शंस को लेकर, ऐसा होस्ट जो है, जो इनका फिलहाल होस्ट है, अध्यक्ष है भारत, वो बिल्कुल नहीं चाहता है। तमाम दुनिया की मीडिया ने इस बात को कवर किया था। हालांकि जो भी ये बात लीक हुई है ये कोई ज़्यादा मायने नहीं रखती है, लेकिन ये बात पता नहीं चल पाई है कि ये कन्वर्सेशन कब हुआ था भारत के अजीत डोभाल और रूस के उनके समकक्ष के बीच में, कब ये बातचीत हुई थी। ये बातचीत हालांकि जब बताई गई है तब ये रिकॉर्ड नहीं मिल पाया है कि 22 फरवरी की ये बात बताई जाती है, लेकिन 22 फरवरी को मुलाकात दोनों की नहीं होती है। अजीत डोभाल साहब और रूस के जो पेट्रोविच हैं इनकी मुलाकात नहीं होती है। हो सकता है ये बातचीत फ़ोन वगैरह पर हुई हो या फिर कहीं और हुई हो। हालांकि जो बातचीत हुई थी, जो निकल कर आई थी, व्लादिमीर जेलेंस्की जो कि फ़िलहाल हैं यूक्रेन के राष्ट्रपति, यूक्रेन के राष्ट्रपति ने भारत से कहा था फ़ोन के करने के बाद कि यूएनजीए के वोट में भारत को वोट करना चाहिए रूस के खिलाफ, लेकिन भारत इससे साफ इनकार कर देता है। India abstains from UNGC vote on Ukraine की यूक्रेन की तरफ भारत जब वोट हुआ था तो भारत इस वोट में पार्टिसिपेट नहीं करता है, ये बात निकलकर सामने आई थी। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें, कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।